बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हमारा टॉपिक है modems, broadband and its types, ठीक है। और इसमें हम उसके अलावा हम satelite communication के बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं modem से। बेसिकली modem क्या है ना, modem एक डिवाइस है जो मॉड्यूलेशन भी करती है और डीमॉड्यूलेशन भी करती है, मीन्स दोनों काम। मीन्स कहें तो भाई एनालॉग सिग्नल्स को डिजिटल में कन्वर्ट करती है और डिजिटल सिग्नल्स को एनालॉग में। वो क्यों, वो थोड़ा पढ़ते हैं हम, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हैं, a modem is a device or program that enables computer to transmit data over telephone lines. Computer information is stored digitally, whereas information transmitted over telephone line is transmitted in the form of analog waves. A modem converts between these two forms. तो ये होता ये है कि भाई कंप्यूटर ने जो चीज़ समझनी है वो क्या है, डिजिटल, मतलब है ना, डिजिटली। जबकि जो इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट होके हमारे पास आता है वो किस फॉर्म में आता है, एनालॉग फॉर्म में। बट कंप्यूटर को कौन सा फॉर्म चाहिए, डिजिटल। तो क्या होना पड़ेगा, एनालॉग को डिजिटल में कन्वर्ट होना पड़ेगा, ठीक है। तो मॉड्यूलेटर क्या करता है, converts digital information to analog. क्योंकि जब सिस्टम से कोई मैसेज या इंफॉर्मेशन हमने सेंड करनी हो कहीं, तो सिस्टम में से जब वो सेंड होगा तब तो वो डिजिटल है, जब होगा वहाँ से सेंड होगा तब किस में कन्वर्ट होगा, एनालॉग में। क्योंकि जो टेलीफोन लाइंस हैं या जो वायर्स हैं वो या जो फिर कनेक्शंस हैं उसको एनालॉग सिग्नल चाहिए, ठीक है। तो इस डिजिटल को एनालॉग होना पड़ेगा। फिर जब वो किसी टर्मिनल पर या किसी एक जगह पर उसको डेटा जब रिसीव होगा तो दोबारा वो फिर डीमॉड्यूलेशन करेगा, मीन्स एनालॉग को दोबारा डिजिटल में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। तो ये मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन कहा जाता है इसको। बेसिक प्रिंसिपल आपको नज़र आ रहा है, देख रहे हैं आप, एक टेलीफोन है जिसमें से हम मैसेज कर रहे हैं या फिर से, तो बीच में वो क्या कर रहा है, कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है। आप इसको भी देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि डिजिटल ट्रांसमिशन हो रही है। जो बीच में ये जो आपको रेड कलर की वायर नज़र आ रही है, इसका मतलब ये कि जो ये वेव्स हैं, ठीक है, मतलब ये कि ये जो ट्रांसमिशन हो रही है ये एनालॉग फॉर्म में हो रही है। बट आप ये वाले वेव्स देखें, फिर ये जो ट्रांसमिशन हो रही है वो डिजिटल ट्रांसमिशन है। मीन्स इसने मैसेज सेंड किया, फॉर सपोज कंप्यूटर 1 ने मैसेज सेंड किया कंप्यूटर 2 को, तो इसने डिजिटल फॉर्म में यहाँ से किया, ठीक है। तो modem ने इसको कन्वर्ट करके एनालॉग में then telephone lines के ज़रिए दूसरे modem पर पहुँचाया। अब यहाँ से ये हुआ कि भाई इस modem ने अगेन डीमॉड्यूलेशन की इस सिग्नल्स को जो कि एनालॉग सिग्नल आ रहे थे इनको दोबारा फिर कन्वर्ट किया किसमें, डिजिटल में। पहले वो कौन से सिग्नल थे, डिजिटल ही थे, क्योंकि कंप्यूटर जो है हमारे पास वो डिजिटल कंप्यूटर है ना, ठीक है। तो फिर दोबारा कंप्यूटर बी को जब वो मैसेज चाहिए तो किस फॉर्म में चाहिए, डिजिटल फॉर्म में चाहिए। तो अगेन हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, modem की। सो modem बेसिकली दो टाइप्स के होते हैं, एक internal और एक external, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं port from system, telephone line यहाँ पर आप लगाते हैं, ठीक है। एक लाइन जो है टेलीफोन के लिए या कनेक्शन के लिए, दूसरी जो है सिस्टम के लिए, और एक पावर बटन, ठीक है। तो अब ज़रा यहाँ देख लेते हैं मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन कैसे हो रही है। ओके, उसके बाद है केबल modem भी एक, ठीक है, modem है, modem का हिस्सा है। इसमें क्या होता है भाई, cable modems make access to TV cable and let you get high speed internet access. Okay, उसके अलावा इसके बारे में और देखेंगे केबल हम दूसरी स्लाइड्स में केबल modem के, ठीक है। पहले हम ज़रा external modem को देख लें। It is usually plug in through a serial port और अ USB port. अब ये एक modem की डिवाइस होती है, इसकी पिक्चर मैं एक और स्लाइड में आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक राउटर की शेप में या स्विच की तरह ही होती है शेप में, बट उसमें RJ45 या सॉरी USB port हम कनेक्ट कर सकते हैं। अब USB port की मदद से हम उसको external पोर्ट एज अ मीन्स बाहर से लगा सकते हैं। अच्छा, काफ़ी सारे सिस्टम्स में बिल्ट इन होते हैं मॉडेम्स, उनको हम internal modem कहते हैं। दो टाइप्स होती है ना modem की, एक internal और एक external. अब कभी कभी internal modem सिस्टम में नहीं होता तो हम बाहर से लगाते हैं उसको, ठीक है। अच्छा, कोई मसला नहीं अगर बाहर से नहीं मिल रहा तो, अगर हमारे पास internal मिल रहा है तो। अगर आपके पास सिस्टम है डेस्कटॉप तो उसमें कुछ external या पेरिफेरल कुछ स्लॉट्स अवेलेबल होती हैं एक्स्ट्रा, उसमें आप इंस्टॉल कर सकते हैं आप internal भी modem. तो बहरहाल हम क्योंकि फ़िलहाल external कर रहे हैं तो इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। एक तो फ़ायदा ये है कि इसको हम जहाँ चाहें जब चाहे ले जा सकते हैं, ठीक है। और इसके लिए कुछ हाँ चीज़ें हैं, डिसएडवांटेजेस भी हैं इसके कुछ, कि पावर सप्लाई की नीड पड़ेगी, ठीक है, होल्डर केस उसकी ज़रूरत पड़ेगी, तो कुछ चीज़ें हैं इसके लिए, ठीक है। तो ये कुछ इंडिकेटर है उसके फ्रंट पैनल के साथ, कुछ में होते हैं कुछ में नहीं होते, ठीक है। उसके बाद है internal modem, it can insert into a vacant expansion slot. जैसा कि मैंने पहले कहा कि ये जो आपको नज़र आ रहा है ये एक कार्ड की तरह नज़र आ रहा है ना, जैसे कि रैम या ग्राफिक कार्ड की तरह। तो सिस्टम में, डेस्कटॉप में स्पेशली वैकेंट होती है आमतौर पर ना, कुछ एक्स्ट्रा स्लॉट्स उन्होंने छोड़ के रखी होती हैं, तो हम यहाँ ये लगा सकते हैं। और उसके अलावा आप ये देख रहे हैं आज RJ45 के दो जो है कनेक्टर्स भी यहाँ पर, पोर्ट्स भी है, ठीक है। उसके अलावा no external power supply is needed. अब इसके लिए कोई external पावर सप्लाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कंप्यूटर का जो अपना पावर सप्लाई है 12 वाट वाला वही चल जाएगा, ठीक है। ना ही किसी होल्डर केस की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। और ये कीमत भी इतनी इसकी नहीं होती। इसकी कीमत इसलिए ज़्यादा है क्योंकि वो लैपटॉप्स में या जब लैपटॉप के internal मॉडम्स जब ख़राब हो जाते हैं तब वो हम यूज़ करते हैं external, तो ज़ाहिर है तो वो थोड़े एक्सपेंसिव तो होंगे, ठीक है। और तकरीबन सभी सिस्टम्स में ये लग जाता है, ठीक है, मतलब पीसीज में, ठीक। These modems go inside the computer and usually plug directly into the motherboard. मैंने वही बात की पहले ही कि मदरबोर्ड में कुछ स्लॉट्स एक्स्ट्रा अवेलेबल होती हैं जहाँ पर हम ये लगा सकते हैं, उनको पेरिफेरल स्लॉट्स कहते हैं, ठीक है, ओके। तो उसके बाद है हमारे पास satelite communication, ठीक है। satelite communication क्या है ज़रा इसको देख लेते हैं। बेसिकली हम दो तरीके के साथ कम्युनिकेशन करते हैं ना, एक वायर्ड एक वायरलेस। तो satelite जो है एक वायरलेस की ही टाइप है, तो वायरलेस कनेक्शन के ज़रिए हम आपस में डिस्कशन कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं। जैसे कि आपके पास अक्सर टीवी चैनल्स चल रहे हैं या फिर काफ़ी और ज़्यादा चीज़ें हैं जो कि हमें satelite ही प्रोवाइड करता है। The main problem with microwaves communication is that the curvature of earth, mountains and other structures often blocks the line of sight. अच्छा, इसमें एक और थोड़े डिसएडवांटेजेस हैं वेव्स कम्युनिकेशन या satelite communication में, वो ये कि अगर आसमान जैसे या बादल आगे आ जाते हैं सेटेलाइट्स के और आपके वो जो टावर जिसमें से वो कनेक्शन जा रहा है तो वो कनेक्शन जो है वो लॉस हो सकता है, ठीक है। और ये कॉस्टली भी बहुत ज़्यादा होता है satelite ना, तो ये ट्रांसमिशन रुक सकती है जब मौसम ख़राब हो जाए या जो है माउंटेन्स गड़बड़ कर दें, तो इस तरह की चीज़ें। So instead of antenna, satellite can also be used to transmit microwave message from one place to another. Satellite जो है आगे चल के भी बहुत फ़ायदे होने वाली है। एक हिंट मैं आपको ये दे दूँ कि अगले 10 या 5 साल में वर्ल्ड वाइड जो है इंटरनेट फ्री कर दिया जाएगा। उसके कुछ रीज़न्स हैं, वो जो है फ़िलहाल मैं आपको नहीं बता रहा, वो आप खुद सर्च कर लीजिएगा। 5G उसका मेन रीज़न है। तो आगे चलते हैं फ़िलहाल।
अब ये कनेक्शन होता कैसे है? बेसिकली जब satelite ऊपर है, ठीक है, नीचे से जो सिग्नल ट्रांसमिट होंगे या रिसीव होंगे उन टावर्स को बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए, मीन्स बिल्कुल उस डायरेक्शन में होना चाहिए कि जहाँ पर satelite मौजूद है। तो उसके लिए कुछ डिवाइसेस होती हैं, वो कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो satellite transmission stations that can both send and receive messages are known as earth stations. तो उन टावर्स को बेसिकली अर्थ स्टेशंस कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको पिक्चर नज़र आ रही है। जब कोई भी पैकेट हमने भेजना होता है तो अपलिंक, then receive करना होता है डाउनलिंक, या उसने भेजना होता है तो, ठीक है। तो मतलब जो भी ट्रांसमिशन अर्थ से satelite पे जाएगी उसे कहेंगे अपलिंक, ठीक है। और जो ट्रांसमिशन satelite से अर्थ पे आएगी उसे कहेंगे डाउनलिंक, ओके। तो ये कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, आप इन एडवांटेज को देख सकते हैं। ये एडवांटेजेस इसलिए क्योंकि देखें वायर जो है हम हर जगह पर नहीं पहुंचा सकते ना, वायर कितना भी कर लें हम, बहुत उसका कॉस्ट बहुत बढ़ जाएगा। हमने टोपोलॉजीज पढ़ा था तो मेश टोपोलॉजीज में आपने देखा था, या उसके अलावा हाइब्रिड टोपोलॉजी आपने देखा था, वो कितने एक्सपेंसिव थी। तो अगर हम पूरे वर्ल्ड पर अगर वो वायर्स या फाइबर बिछाएं तो बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा। इसीलिए ये कुछ एडवांटेजेस हैं satelite के जो आपको नज़र आ रहे हैं। इसमें ब्रॉडकास्टिंग आसान है, इंटरनेट वेदर जो है फोरकास्टिंग आसान है, रेडियो स्टेशंस, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं, टेलीफोन कॉल्स, टीवी चैनल्स, तो काफ़ी ज़्यादा एडवांटेजेस हैं इसको जो आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ डिसएडवांटेजेस भी हैं। डिसएडवांटेज ये है कि थोड़ा कॉस्टली है बट एक बार, ओके। उसके अलावा क्वालिटी पर फ़र्क पड़ सकता है जब वेदर जो है वो ख़राब हो जाए, ओके। तो अब आप बात करते हैं broadband की। तो broadband क्या है? बेसिकली broadband एक इंटरनेट सर्विस है जो जहाँ से हमें इंटरनेट प्रोवाइड होता है ना, ठीक है। इसके कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे कि DSL, ठीक है, कुछ फॉर्म्स हैं। DSL आपने सुना होगा, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, या फाइबर ऑप्टिक और satelite, ठीक है। तो होता यह है कि इनकी मदद से हमें इंटरनेट मिलता है या इंटरनेट एक्सेस होता है। It is a technique of transmitting a large amount of data, voice and videos over long distance by modulating each signal onto a different frequency. अच्छा, इसमें भी modem लगा होता है ना, ठीक है। तो इससे होता ही है broadband से स्पेशली कि हमें लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा, इसमें आगे वॉइस हो गया या वीडियोस, जो कि लॉन्ग डिस्टेंस पर हम कम्युनिकेशन करवा सकते हैं और एक अच्छी खासी स्पीड में। पहले आपने देखा होगा आज से 10 साल 15 साल पीछे जाएँ तो जब हमारे पास कैटेगरी 1 की वायर्स थी या 2 की, तो उसमें थोड़ा जो कम्युनिकेशन होती थी थोड़ी स्लो होती थी, मतलब कि आपकी लिपसिंग पहले हो रही है, वॉइस बाद में आ रहा है, या वॉइस पहले आ रहा है लिपसिंग बाद में हो रही है, तो ये थोड़ा सा लेग था। बट अब ऐसा नहीं है, ठीक है। अब जो डिवाइसेज है वो बहुत ही इफेक्टिव है, तो उसका बहुत फ़ायदा है, ठीक है।
जैसे कि कॉक्सियल केबल जो कि टीवी केबल्स के लिए यूज़ होती है, इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 600 मेगाहर्ट्ज़, तो ये इनफ है एक वीडियो को ट्रांसमिट करवाने के लिए। तो ये broadband की कुछ टाइप्स हैं, DSL है, केबल modem है, फाइबर, वायरलेस और satelite, ये आपको जो नज़र आ रहे हैं। ओके, और ये हमारे पास है DSL, digital subscriber line. Okay, आगे चलते हैं। और ये केबल modem जो हमने पहले भी डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले। तो ये हमारा था modem एंड it's type और broadband. तो आज के लिए इतना काफ़ी है। अल्लाह हाफ़िज़।